गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Yash Husaini BSc second year की फ़िज़िक्स क्लास में आपका स्वागत करता हूँ। आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं वोल्टा तथा धारा पुनर्निवेश परिपथ, यानी voltage and current feedback circuit. इसमें हम थ्री टाइप्स के सर्किट डिस्कस करेंगे, परिपथ डिस्कस करेंगे और फर्स्ट जो हम ले रहे हैं वो है वोल्टा पुनर्निवेश श्रेणी निवेश परिपथ, यानी उत्सर्जक अनुगामी प्रवर्तक, voltage feedback series input circuit, यानी एमीटर फॉलोअर भी बोलते हैं हम इसे। ठीक है, तो इसमें ये जो फर्स्ट हम डिस्कस कर रहे हैं ना, वो कैसा परिपथ होता है वो देखते हैं। इसमें क्या होता है, एक एनपीएन ट्रांजिस्टर होता है। कौन सा ट्रांजिस्टर होता है? एनपीएन। ये मैंने ले लिया एक एनपीएन ट्रांजिस्टर ले लिया। ठीक है, इसमें तीन टर्मिनल होते हैं, एक तो होता है सी, एक होता है ई और एक होता है बी। यानी कि ये एक एनपीएन ट्रांजिस्टर है और ये उत्सर्जक, उभयनिष्ठ उत्सर्जक है, यानी कि सी ई परिपथ है ये। ठीक है, इस परिपथ में क्या होता है, ई से नीचे हमने एक प्रतिरोध रेजिस्टेंस कनेक्ट कर रहा है जिसका मान आर ई है और इसको हमने क्या कर रखा है, भूसंपर्कित कर रखा है। ठीक है, अब जो इनपुट देते हैं ये एक तरीके का प्रवर्धक होता है, एम्पलीफायर होता है। यहाँ हमारे पास जब निवेश करते हैं, इनपुट करते हैं तो एक प्रतिरोध लगाते हैं आर एस और एक स्रोत होता है वी एस। ये कनेक्ट कर रखा है इस पॉइंट से और बी के बीच में। तो निवेशी वोल्टा क्या करता है, इनपुट सिग्नल देता है, निवेश संकेत देता है, जिसका हमें क्या करना है, एम्पलीफाई करना है, प्रवर्धन करना होता है। ठीक है, ये तो हो गई इसकी किसकी बात, इनपुट सर्किट की बात, निवेश परिपथ की बात। इसमें आपको क्या ध्यान रखना है कि जो हमें निर्गत लेना है ना, वो किससे लेना है, आर ई से लेना है। यहाँ हमें मिलेगी निर्गत वोल्टता, यानी कि ये हमें क्या देता है, प्रवर्धन करके देता है, एम्पलीफाई करके देता है। ठीक है, यहाँ सी पर भी एक प्रतिरोध रेजिस्टेंस कनेक्ट होता है जो कि क्या होता है हमारे पास आर सी होता है। और यहाँ हमने क्या लगा रखी है, एक ये ग्राउंड है वी सी सी, एक सेल लगा रखा है ताकि ये सी को किस में रख सके, रिवर्स बायस में रख सके। ठीक है, सी को किस में रख सके, रिवर्स बायस में, क्योंकि हमने पढ़ा है ट्रांजिस्टर एज ए amplifier प्रवर्धक कब काम करता है, जब उभयनिष्ठ जब उत्सर्जक आधार संधि यानी एमीटर बेस जंक्शन तो फॉरवर्ड बायस हो, अग्र बायस हो, और कलेक्टर बेस जंक्शन यानी कि संग्राहक आधार संधि पश्च बायस हो, रिवर्स बायस हो, है ना, तब तो इसको पश्च बायस करने के लिए हमने यहाँ वीसीसी लगा रखी है। तो ये हमारे पास प्रवर्धक है। यहाँ जो करंट फ्लो होगी इनपुट में वो हम क्या मानते हैं, आई आई मान लेते हैं। क्लियर है। अब आप एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ जो हम निर्गत लेते हैं वो आर ई के द्वारा लेते हैं, इस प्रतिरोध के लिए द्वारा देते हैं, इसलिए इसे हम उत्सर्जक अनुगामी प्रवर्धक भी बोलते हैं, एमीटर फॉलोअर भी बोलते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि जो उत्सर्जक प्रतिरोध होता है, ये वाला आर ई, एमीटर रेजिस्टेंस, उत्सर्जक प्रतिरोध, और ये क्या है, आर ई के सिरों पर, आर ई के सिरों पर, ये सिरों पर जो निर्गत वोल्टता होती है ना, जो आउटपुट वोल्टेज होती है ना, कौन सी होती है, वी ज़ीरो होती है। निर्गत वोल्टता वी ज़ीरो प्राप्त होती है और इसी का ही, और इसी का ही क्या होता है, पुनर्निवेश यानी कि फीडबैक होता है। यानी यही हमारे पास, ये देखो वी ज़ीरो का ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, और यही नेगेटिव कहाँ जा रहा है, इनपुट में जा रहा है। इसी का क्या होता है, पुनर्निवेश होता है। अब हम इसका क्या करते हैं, एनालिसिस करते हैं, विश्लेषण करते हैं, और वो एनालिसिस जो हम करेंगे ना, वो किसकी हेल्प से करते हैं, एच प्राचल सर्किट की हेल्प से करते हैं। और मैंने आपको बताया था जब कॉमन एमीटर यानी कि उभयनिष्ठ उत्सर्जक की बात करते हैं तो उसका सिंप्लीफाइड यानी कि सरलीकृत जो था ना, उसमें यहाँ पर क्या होता है, एक होता है एच आई ई, यहाँ हमारे पास बी टर्मिनल होता था ये, और ये होता है हमारे पास सी टर्मिनल होता है, और यहाँ हमारे पास स्रोत होता था एच एफ ई इंटू किसका, आई बी का, ये नीचे कॉमन होता था ई यानी उत्सर्जक, और ये ग्राउंड होता था H F E into I B, और यहाँ जो आउटपुट वोल्टेज थी वो वी ज़ीरो होती थी, और यहाँ निवेशी वोल्टता कितनी थी, वी आई। ये किसका परिपथ है, कॉमन एमीटर का। और यहाँ जो धारा या करंट फ्लो हो रही है वो कौन सी होती है? आई सी होती है। तो हम इसको किसमें बदलेंगे? एच प्राचल परिपथ में बदलेंगे। तो देखो ये बी टर्मिनल है, ये बी टर्मिनल है, ये ट्रांजिस्टर को ही बदलते हैं हम, ये ट्रांजिस्टर को ही बदलते हैं, ये इसको हम इससे रिप्लेस करेंगे एच प्राचल से। तो देखो ये बी है, ये मैंने मान लिया, ये क्या है, थोड़ा नीचे लेते हैं, यहाँ मान लेता हूँ, ये क्या है हमारे पास, बी है, ठीक है। अब बी से क्या कनेक्ट है, एक तो आर एस और एक वी एस कनेक्ट है। तो यहाँ पर बी से मैंने यहाँ दिखा दिया कि यहाँ पर आर एस कनेक्ट है और यहाँ वोल्टता स्रोत वी एस क्या है, कनेक्ट है। और इसका जो दूसरा सिरा है वो यहाँ ग्राउंड से कनेक्ट है। तो मैंने यहाँ इसको किससे कनेक्ट कर दिया, ग्राउंड से। ग्राउंड मतलब ज़ीरो वोल्ट हो गया, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब देखो आप बी का एक सिरा कनेक्ट है एच आई ई से, तो देखो यही मैं जोड़ देता हूँ बी का एक सिरा किससे, एच आई ई से, और एच आई ई का दूसरा सिरा ई से कनेक्ट है। एक तो बी से कनेक्ट है और एच आई का दूसरा सिरा ई से कनेक्ट है। तो बी से तो कनेक्ट हो गया, मैं यहाँ ले लेता हूँ ई ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ कौन सा टर्मिनल ले लिया मैंने, ई, ई से एच आई ई कनेक्ट हो गया। मैंने यहाँ नहीं जोड़ा, देखो ध्यान से, क्योंकि ये तो फिर ग्राउंड हो गया ना, ये तो ग्राउंड से जुड़ जाएगा, जबकि हमारे पास ध्यान रखना ये बी ई से कनेक्ट होता है एच प्राचल में, तो बी को ई से कनेक्ट कर दिया। क्लियर है, ठीक है। अब आगे देखो, ट्रांजिस्टर को तो हम एच प्राचल परिपथ से रिप्लेस कर रहे हैं, बाकी आर एस वी एस ये लग रहा है, आर ई और आर सी लगा देंगे अलग अलग, वो देखते हैं कैसे लगाते हैं। अब देखो ई किससे कनेक्ट है, ई जो है वो सी से कनेक्ट होता है और H F into I B आता है। तो ई ये है तो सी ऊपर मान लेते हैं हम, और यहाँ से एक स्रोत आ रहा होगा जिसकी वैल्यू होगी H F E into I B. I B क्या होती थी, निवेशी वोल्टता होती थी। यहाँ यहाँ निवेशी वोल्टता इनपुट, सॉरी आई बी क्या होती थी, निवेशी करंट होती थी, इनपुट करंट। यहाँ निवेशी या इनपुट करंट क्या है, आई आई। तो यहाँ क्या लिखोगे, एच एफ ई इंटू क्या, आई आई आएगा, ठीक है। ये तो याद तो रखना पड़ेगा हमारे पास। फिर ई से नीचे क्या कनेक्ट है, देखो आर ही, ट्रांजिस्टर तो ये तो हमने एच प्राचल बना दिया, ई से नीचे क्या कनेक्ट है, आर ई, ई से नीचे क्या कनेक्ट कर दो, आर ई, और आर ई किससे कनेक्ट है, ग्राउंड से, ग्राउंड से।
ई से क्या लेना है हमें? आउटपुट लेना है। तो यहाँ ई से हमने क्या ले लिया? निर्गत ले लिया, ये प्लस हो गया और ये सीरी हो गया, माइनस हो गया, ठीक है। तो आर ई के सिरों पर जो वोल्टता मिलेगी वो क्या होगी? वी जीरो होगी। ये भी बात क्लियर है। सी से क्या कनेक्ट है? आर सी, और ये बैटरी लगाने की जरूरत नहीं है, ग्राउंड है। तो ये सी को मैंने जोड़ दिया किससे? आर सी, और आर सी का दूसरा सिरा किससे जुड़ा होता है? ग्राउंड से। ये ग्राउंड है ना, वो संपर्कित है, तो आर सी यहाँ जोड़ दिया, एक ही बात है। तो इस तरीके से हम इसको क्या कर देते हैं? चेंज कर देते हैं। क्लियर है? ऐसे बना लेना आप। ये भी मैंने काम में लिया है। सी, ई और बी ई के बीच में जो कनेक्ट है वो ये कर दिया। देखो करा गया मैंने, ये तो पूरा का पूरा जो सर्किट है ये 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 जोड़ा है हमने, ये ट्रांजिस्टर को इससे रिप्लेस कर दिया। बाकी आर एस तो यहाँ है, वी एस यहाँ है, आर ई नीचे लगा दिया और आर सी यहाँ। बस ये जो जोड़ना है वो किसकी हेल्प से? एच प्राचल की हेल्प से। अब देखो पुनर्निवेश हो रहा है, पुनर्निवेश क्या हो रहा है? यहाँ से हो रहा है। कौन सी वोल्टता का? वी जीरो वोल्टता का। तो यहीं से पुनर्निवेश हो जाएगा। पुनर्निवेश वोल्टता क्या होती है? V F is equal to beta into V zero. याद करो बीटा था, यहाँ से वी जीरो आ रही थी, यहाँ वी एफ होती थी, तो बीटा इज इक्वल टू निवेश होती है तो बीटा में, और ये निर्गत होती है तो निर्गत अपॉन निवेशी, आउटपुट अपॉन इनपुट, यानी कि V F upon V zero. तो V F is equal to क्या होता था? बीटा इंटू वी जीरो। अब लेकिन ये देखो यहाँ से पुनर्निवेश हो रहा है नेगेटिव, तो इसको लिख सकते हैं माइनस वी जीरो हो रही है। पुनर्निवेश कितना हो रहा है? माइनस वी जीरो हो रहा है। इस तरीके से आप ये जो सर्किट है ना वो बना सकते हो। क्लियर है ये बात? आ गया होगा समझ में, एक एक चीज़ बता दी, याद रखना है आपको, है ना। अब देखो आगे, जब हम इतना कर लेते हैं ना, इतना हम बना लेते हैं, अब इसका हम विश्लेषण स्टार्ट कर लेते हैं। विश्लेषण स्टार्ट करने के लिए देखो ये जो चीज़ है ना, ये हमारे पास हो गया निवेशी साइड हो गई, ये इनपुट इनपुट साइड होती है, ये निर्गत साइड हो जाती है। निवेशी यानी इनपुट, ये निर्गत यानी आउटपुट आ रही है, आउटपुट में आ रहा है ना। अब सबसे पहले हम देखते हैं संकेत वोल्टता यानी कि वोल्टेज सिग्नल यानी निवेशी वोल्टता देखते हैं। अब देखो निवेशी वोल्टता आपको निकालनी है, ये निवेश है H I E R S और वी एस। करंट कितनी होती है? आई। ओम्स लॉ कहता है आई इज इक्वल टू क्या होता है? वी अपॉन आर. तो I I is equal to V कितना है? वी एस है, और आर एस एच आई श्रेणी क्रम में है, तो क्या लिखोगे? Total R S plus H I. तो संकेत वोल्टता वी एस की वैल्यू वहाँ से क्या निकलेगी? V S is equal to आएगी R S plus H I E into क्या? आई आई। फिर हम देखते हैं क्या निर्गत वोल्टता देखते हैं।
यानी आउटपुट वोल्टेज देखते हैं, जो कि क्या है, वी नोट है, वी नोट है। आर ई के सिरों पर जो वोल्टता होती है वो निर्गत वोल्टता होती है और निर्गत परिपथ ये होता है। तो कितनी करंट आ रही है इसमें, एच एफ इंटू आई। तो इसके सापेक्ष वोल्टता निकालो, वी बराबर I R. तो आई तो कितनी है इसमें, करंट टोटल कितनी है, H F E into I I. ये स्रोत है, देखो यही करंट है निर्गत में, ये बहरी होगी ये। और आर ई क्या है, रेजिस्टेंस है, प्रतिरोध है, H F E into I E into R E. तो अब हम बिना पुनर्निवेश के क्या निकाल सकते हैं, बिना पुनर्निवेश। अभी पुनर्निवेश की बात नहीं कर रहे हैं हम, फीडबैक की बात नहीं कर रहे हैं। तो बिना पुनर्निवेश के क्या निकाल सकते हैं हम, गेन निकाल सकते हैं, लब्धि निकाल सकते हैं। क्या होती है, output voltage upon input voltage, यानी निर्गत वोल्टता अपॉन निवेशी वोल्टता। तो निर्गत वोल्टता क्या है, H F E into I I into R E upon V S का मान क्या है, R S plus H I E into क्या, आई आई, आई आई से क्या कैंसिल, आई आई, तो क्या आएगी, जब कोई फीडबैक नहीं करते तो लब्धि कितनी होती है, ए। तो ए इज इक्वल टू होगा H F E into R E upon R S plus क्या, एच आई ई। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ बिना पुनर्निवेश यानी ए की वैल्यू कितनी होती है, एच एफ ई इंटू क्या, R E upon R S plus क्या, एच आई ई। अब देखो पुनर्निवेश वोल्टता क्या होती है, फीडबैक वोल्टेज क्या होती है। पुनर्निवेश वोल्टता यानी कि feedback voltage V F is equal to beta into क्या, we note. यहाँ जो पुनर्निवेश हो रहा है वो सीधा सीधा नेगेटिव वोल्टेज हो रही है, यानी कि माइनस we zero. ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, यही तो जा रहा है, देखो कनेक्ट हो गए। निर्गत का भाग माइनस we zero ही तो निवेश में जा रहा है, तो beta into V zero is equal to minus V zero. इसको और इसको इक्वल कर दें तो बीटा की वैल्यू कितनी मिल के आएगी, माइनस वन आ जाएगी। वी जीरो से वी जीरो कैंसिल, तो हम लिख सकते हैं बीटा इज इक्वल टू कितना होता है, माइनस वन होता है। तो इस तरीके से हम इसकी वैल्यू लिख लेते हैं। ए की वैल्यू आ गई और बीटा की वैल्यू आ गई। अब जब ये वैल्यू हम कैलकुलेट कर लेते हैं तो हम निकालते हैं वोल्टा लब्धि निकालते हैं। वोल्टा लब्धि यानी कि क्या वोल्टेज गेन निकालते हैं। और ये जो वोल्टेज गेन निकाल रहे हैं ना, वो फीडबैक में निकाल रहे हैं, जब पुनर्निवेश होता है। जब फीडबैक होता है, पुनर्निवेश होता है, उस स्थिति में वोल्टता लब्धि जो होती है वो क्या होती है, A upon one minus A beta होती है। ये फॉर्मूला होता है। तो A F is equal to A की वैल्यू क्या है, H F E into R S upon R S plus क्या H I E upon one minus A की वैल्यू क्या है, H F E into R E upon R S plus H I E और बीटा की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन। तो A F is equal to H F E into R S upon R S plus क्या H I E upon one minus minus plus H F E into R S upon R S plus क्या एच आई ई। और सोल्व करते हैं, A F is equal to H F E into R S upon R S plus H I E. इसमें हमने लघुत्तम ले लिया, एलसीएम ले लिया क्या R S plus H I E, तो क्या बनेगा ये, ये नीचे वाला डिनोमिनेटर में R S plus H I E plus H F E into R S. R S plus H I से R S plus H I cancel हो गया, तो A F is equal to बनता है H F E into R S upon, और ये बन रहा है R S plus H I E plus H F E into क्या आर एस बनता है। ठीक है, यहाँ से ए एफ की वैल्यू हम क्या निकाल सकते हैं, H F E into R S, H F E into R S. इसमें मैं एक कंडीशन लगा लेता हूँ कि H F E into R S अगर ग्रेटर देन है हमारे पास, ये बाकी की टर्म क्या है R S plus H I E के, अगर H F E into R S is greater than R S plus H I, तो आर एस प्लस एच आई को नेगलेक्ट कर देंगे, क्या बचेगा केवल नीचे भी H F E into R S, H F E into R S, H R F into R S, यानी कि लब्धि जो आती है ना फीडबैक की पुनर्निवेश के साथ, वो किसके इक्वल आती है, A F is equal to one के इक्वल आती है। ठीक है, अब सेकंड जो हम इसमें निकालने जा रहे हैं ना, वो देखो क्या निकालते हैं हम। ये तो फर्स्ट तो क्या निकाली हमने, वोल्टता लब्धि निकाली।
सेकंड हम इसमें निकालते हैं, सेकंड हम इसमें मेजर करते हैं किसके बारे में, निवेश प्रतिरोध के बारे में। निवेश प्रतिरोध यानी कि क्या, इनपुट रेजिस्टेंस, निवेश प्रतिरोध यानी कि इनपुट रेजिस्टेंस, ठीक है। अगर हमारे पास पुनर्निवेश नहीं है, फीडबैक नहीं है, ठीक है, पुनर्निवेश रहित यानी कि जब हमारे पास कोई फीडबैक नहीं है, ठीक है, पुनर्निवेश रहित है, तो उस स्थिति में आर आई क्या होगा, आर आई निवेशी वोल्टता कितनी है, वी एस है, V S upon I I, निवेशी की वोल्टता बटे निवेशी की धारा, input voltage upon input current is called input resistance. तो V S upon I I, अभी अभी मैंने आई आई की वैल्यू बताई थी, निवेशी धारा की कैसे निकलती है, वी एस अपॉन ये आर एस और ये एच आई क्या है, इनपुट में निवेश में श्रेणी क्रम में R S plus H I का क्या दे दो, डिवाइड दे दो। तो V S upon I S की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ से आई का डिवाइड ये इधर गया तो क्या आएगा, आर एस प्लस क्या एच आई ई। ये तो होता है जब हमने कोई फीडबैक नहीं किया है बिना पुनर्निवेश के। अगर हम पुनर्निवेश करते हैं, ठीक है, पुनर्निवेश यानी फीडबैक करते हैं, ठीक है, पुनर्निवेश सहित क्या निवेश प्रतिरोध यानी कि इनपुट रेजिस्टेंस, तो इसका क्या होता है, फॉर्मूला होता है R I dash is equal to R I into one minus A beta के इक्वल आता है, ठीक है। निवेश प्रतिरोध क्या होता है, R I dash is equal to R I one minus A beta. हो सकता है आपके जो पहले मैंने फॉर्मूला निकाला हो वहाँ पे प्लस आ रहा हो, क्योंकि उसमें ऑलरेडी हमने नेगेटिव फीडबैक ले लिया था, लेकिन यहाँ पर बीटा नेगेटिव दर्शा रहा है, ठीक है, तो वैसे ही निकल के आता है माइनस, और अगर हमने पहले ही नेगेटिव ले लिया था तो ये प्लस बन रहा था वहाँ पर, तो कंफ्यूज मत होना फॉर्मूले में। ये निवेश प्रतिरोध का क्या होता है, इनपुट रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है जब हमने क्या बना दिया, फीडबैक बना दिया। फीडबैक मतलब आउटपुट वाला कहाँ जा रहा हो, जब निवेश में जा रहा हो। क्या कर दें हम, वैल्यू रख दें, देखो R I dash is equal to R I की वैल्यू कितनी है, R S plus H I E है, और यहाँ आ गया वन माइनस ए की वैल्यू क्या है, H F E into R E upon R S plus क्या एच आई ई इंटू क्या माइनस वन। तो R I dash is equal to R S plus क्या होगा, एच आई ई होगा, और यहाँ हमने ले लिया R S plus H I E, तो ये बनेगा माइनस माइनस हो गया प्लस, तो R S plus H I E plus H F E into R E. R S plus H I से R S plus H I cancel, तो आर आई डैश क्या बनेगा, R S plus H I E plus H F E into क्या, आर ई। ये हमारे पास क्या बन गया, निवेश प्रतिरोध बन गया, इनपुट रेजिस्टेंस बन गया, जब हमने क्या लगा रखा है, फीडबैक लगा रखा है। ठीक है, अब इसका हम निकालते हैं थर्ड कंडीशन। देखो थर्ड हम निकालते हैं निर्गम प्रतिरोध। निर्गम प्रतिरोध यानी कि क्या, आउटपुट रेजिस्टेंस। ठीक है, निर्गम प्रतिरोध यानी कि आउटपुट रेजिस्टेंस। इसमें भी फॉर्मूला होता है R naught dash is equal to R naught upon one minus A beta. ये बात ध्यान रख लेना, ये फॉर्मूले में अगर पहले प्लस आया तो ध्यान रखना वहाँ नेगेटिव फीड ऑलरेडी लेके चल चुके हैं हम, नेगेटिव फीडबैक। अगर नहीं लेते हैं तो फिर ये नेगेटिव चिन्ह आता है। तो आप सीधा याद रख लो क्या फॉर्मूला होता है, R naught dash is equal to R naught upon one minus A beta होता है। ये तब निकालते हैं जब हमारे पास are not की वैल्यू क्या हो, इन्फिनिटिव हो, निवेशी वोल्टता जीरो, और निर्गम प्रतिरोध are not क्या निकल के आया था जब हमने प्रवर्धक का विश्लेषण किया था, इन्फिनिटिव निकल के आता था। Are not किसकी ओर अग्रसर होता था, अनंत की ओर। Are not की वैल्यू क्या होती थी, इन्फिनिटिव। प्रीवियस वीडियो में देखना अपना, जब हमने एम्पलीफायर का विश्लेषण किया था तो are not tends to अनंत, तो are not upon, ठीक है। अब बताओ are not क्या है, निर्गत प्रतिरोध क्या होता है, आर ई होता है, तो यहाँ लिखना है क्या, आर ई। ठीक है, अब फीडबैक करा रहे हैं, जब आता है वन माइनस ए बीटा तो वन, फिर बीटा की वैल्यू माइनस वन तो ये होता है प्लस, और ए की value H F E into क्या, R E upon R S plus क्या, एच आई ई बन जाएगा। इसको हम सोल्व करते हैं, R naught dash is equal to limit R naught tends to infinity R E upon LCM लेते हैं R S plus H I E, ये बनेगा R S plus H I E plus H F E into क्या, आर ई। बनेगा या नहीं बनेगा, बिल्कुल बनेगा। ठीक है, तो इसको हम इस तरीके से क्या कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें हम जब इसको हम ऐसा बना लेते हैं, है ना, तो R S plus H I E plus H F E into R E, ये हमारे पास बन गया। अगर हमें इसमें R naught tends to infinity, R naught क्या है यहाँ, आर ई है हमारे पास, निर्गम प्रतिरोध क्या है, आर ई, यहीं से तो हम क्या ले रहे हैं, आउटपुट ले रहे हैं, हम निर्गम ले रहे हैं हम, ठीक है। तो अगर हम इस टर्म में, अगर हम इस टर्म को आगे सोल्व करें, देखो किस तरीके से सोल्व करते हैं। देखो R naught dash is equal to limit R E tends to infinity, निर्गम प्रतिरोध जब अनंत होता है, ध्यान रखना अनंत निकल के आया था हमारे पास, तो ये तो बन रहा है आर ई, नीचे वाले में से टर्म में से हम आर ई क्या ले लेते हैं, कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ से देखो इसमें से तो क्या बचेगा, एच एफ ई प्लस, यहाँ आर ई नहीं है तो ये बनेगा R S plus H I E, कितने का डिवाइड हो जाएगा इसमें, आर ई का डिवाइड हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा। और ये कहाँ ले जाएंगे, ऊपर ले जाते हैं, R S plus H I E, इस आर ई से इस आर ई को कैंसिल कर दिया। तो देखो इन्फिनेटिव लिमिट कब लगाते हैं, जब वन अपॉन इन्फिनेटिव बन गया, ये आर ई का मान अनंत रखो, वन अपॉन इन्फिनेटिव क्या हो गया, जीरो, ये पद क्या हो जाएगा जीरो, इसमें लिमिट रखोगे, आर ई का मान अनंत रखोगे तो ऊपर क्या बनेगा, R S plus H I बनेगा न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में क्या बनेगा, एच एफ ई बनेगा। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास निर्गम प्रतिरोध आ जाएगा, आउटपुट रेजिस्टेंस आ जाएगा। जब हम क्या करते हैं, फीडबैक लगाते हैं, पुनर्निवेश लगाते हैं। तो ये एक तरीका है ताकि आप इस परिपथ का, इस सर्किट का क्या कर सको, विश्लेषण कर सको। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, thank you.